नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे पहला ओडीआई मुकाबला जो खेले जाने वाला है Afghanistan vs South Africa के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 18 सितंबर को खेले जाने वाला है, पाँच बजकर तीस मिनट पर मैच स्टार्ट होगा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम यूएई की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच में हमारी फाइनल फैंटेसी टीम किस प्रकार से होनी चाहिए, कौन से खिलाड़ी को दोस्तों हम कैप्टनसी में लगा के चलें, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगा, कितने ट्रंप प्लेयर दोस्तों अफगानिस्तान की टीम से देखने को मिल सकते हैं और कितने ट्रंप प्लेयर दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से देखने को मिल सकते हैं। प्लस में दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं फ्री जैकपॉट गिववे, जिसमें आपके विनिंग के चांसेस काफी ज्यादा हाई हैं। करना कुछ भी नहीं है दोस्तों, वीडियो को आपको सबसे पहले कंप्लीट देखना है, उसके बाद वीडियो पे लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे, और एक प्यारा सा कमेंट करना है। अगर दोस्तों आपका कमेंट टॉप थ्री में आ जाता है तो दोस्तों आप गिववे विनर बन जाओगे। तो फटाफट से वीडियो को कंप्लीट देख लेना, उसके बाद वीडियो पे लाइक कर लेना, प्लस में अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करना, क्योंकि दोस्तों अब मैं आपके लिए कंटिन्यू फ्री जैकपॉट लेकर आ चुका हूं जिसमें आपके विनिंग के चांसेस दोस्तों हंड्रेड परसेंट है। ये नहीं है कि आज कौन सा खिलाड़ी कितने रन बनाएगा, कौन सा बॉलर कितनी विकेट लेके जाएगा, ये बिल्कुल नहीं है। सिर्फ आपको वीडियो को सबसे पहले लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और एक प्यारा सा कमेंट करना है। जिस भी भाई ने अभी तक इंस्टाग्राम को ज्वाइन नहीं किया है वो इंस्टाग्राम पे भी मुझे जरूर फॉलो कर लेना, और टेलीग्राम चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं करके रखा तो वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनल फैंटेसी टीम प्लस में गिववे से रिलेटेड जो भी अपडेट होगी कि कौन सा यूजर आज के मैच में गिववे विनर बना है, वो अपडेट आपको सभी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से सभी भाई टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहले पिच के बारे में कि पिच कैसी है, उसके बाद जीएल प्लस एसएल दोनों टीमों का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो पिच के बारे में बात करें तो पिच दोस्तों बैटिंग पिच देखने को मिलेगी। टोटल इस पिच पर अभी तक दो सौ उनचास ओडीआई मुकाबले खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने एक सौ बत्तीस मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने एक सौ पंद्रह मुकाबले विन किए हैं, दो मुकाबले दोस्तों यहां पर टाई भी हो चुके हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर दोस्तों थोड़ा सा कम ही है। जो टीम पहले बैटिंग करती है उसका एवरेज स्कोर लगभग दो सौ छत्तीस के करीब देखने को मिल सकता है। सबसे ज्यादा स्कोर दोस्तों यहां पर पाकिस्तान की टीम ने बनाया था तीन सौ चौसठ रन, और सबसे कम स्कोर यहां पर इंडिया की टीम ने बनाया है चौवन रन पे ऑल आउट है। उसी के साथ बॉलिंग की बात कर लेते हैं। लास्ट के जो पांच मुकाबले यहां पर हुए थे उसमें दोस्तों पेसर्स को चौंतीस विकेट मिली थी और स्पिनर्स को यहां पर उनतालीस विकेट मिली थी। जो भी यहां पर दोस्तों कॉम्बिनेशन बनाओगे, चाहे ग्रैंड लीग टीम का हो या फिर स्मॉल लीग टीम का हो, उसमें दोस्तों आपकी टीम में पेसर्स भी होने चाहिए, प्लस में स्पिनर्स भी होने चाहिए। राशिद खान का हाई सिलेक्शन है, मोहम्मद नबी का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा, लेकिन वो दोनों काफी अच्छे चॉइस है कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए। उसके साथ स्कोरिंग पैटर्न दो सौ से नीचे दोस्तों छियासी बार स्कोर है, दो सौ और दो सौ पचास के बीच में पिचहत्तर बार स्कोर है, दो सौ और 300 के बीच में 70 बार स्कोर है और 300 से ऊपर इस पिच पर दोस्तों 18 बार स्कोर देखने को मिला है। इस पिच पर बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो एवरेज बैटिंग देखने को मिलेगी, पेसर्स को यहां पर हेल्प मिलने वाली है, प्लस में स्पिनर्स भी काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाले हैं। बात कर लेते हैं रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग। रिसेंट में 2024 में दो ओडीआई मुकाबले यहां पर हुए हैं अफगानिस्तान और आयरलैंड के बीच में, जिसमें दोस्तों पहले बैटिंग करते हुए अफगानिस्तान की टीम ने 236 रन का टारगेट रखा और मैच को भी विन किया। इस मैच में 12 विकेट स्पिनर्स ने निकाली थी, 6 विकेट दोस्तों पेसर्स को मिली थी। उसके बाद अफगानिस्तान और आयरलैंड के बीच में दोस्तों एक ओडीआई मुकाबला और खेला गया। यहां पर अफगानिस्तान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 310 रन का टारगेट रखा, 4 विकेट स्पिनर्स ने निकाली, 9 विकेट यहां पर पेसर्स को मिली। उसके बाद 2023 में यहां पर दो ओडीआई मुकाबले खेले गए वेस्ट इंडीज और यूएई के बीच में। यहां पर दोस्तों वेस्ट इंडीज की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए काफी बढ़िया स्कोर किया। इस मैच में 9 विकेट पेसर्स ने निकाली और 8 विकेट दोस्तों स्पिनर्स को मिली। उसके बाद यूएई वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच में एक ओडीआई मुकाबला और खेला गया था। इस मैच में 10 विकेट स्पिनर्स को मिली थी और 4 विकेट यहां पर पेसर्स ने निकाली थी। यानी कि दोस्तों इस पिच पर आपको पेसर्स और स्पिनर्स दोनों परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे। प्लस में बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो एवरेज बैटिंग है, लगभग आपको 250 के करीब तो रन, रन आराम से देखने को मिल ही जाएंगे। उसी के साथ हेड टू हेड के बारे में बात करें, हेड टू हेड में लास्ट के जो दो मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम ने दोनों हेड टू हेड मुकाबले विन करके रखे हैं। रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो रिसेंट में दोस्तों अफगानिस्तान की टीम बैक टू बैक दो मैचेज विन करके आ रही है और यहां से साउथ अफ्रीका की टीम भी दोस्तों रिसेंट में दो मुकाबले विन करके आ रही है। लेकिन दोस्तों हेड टू हेड में यहां पर साउथ अफ्रीका की टीम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम आपको देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं दोस्तों अफगानिस्तान की फाइनल प्लेइंग 11 के बारे में कि इस टीम से हम कौन से खिलाड़ी को लेके चलें, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी मिलेगा। हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ियों की बात करें तो हाई सिलेक्शन में दोस्तों एक तो आपको रहमतुल्लाह गुरबाज का हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा, अजरमदुल्ला का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा, फजल अल फारूकी का हाई सिलेक्शन है और यहां से राशिद खान का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। यहां से मोहम्मद नबी का भी इतना हाई सिलेक्शन नहीं है। वैसे दोस्तों एवरेज सिलेक्शन आपको इस खिलाड़ी का भी देखने को मिलेगा। इन 3 से 4 खिलाड़ियों का हाई सिलेक्शन है, लेकिन आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी यहां से रहमत शाह देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहां से आपको शहीदी भी ट्रंप कार्ड खिलाड़ी जरूर देखने को मिल सकता है क्योंकि टीम का कप्तान है और रिसेंट के मैचों में ठीक ठाक एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी ने किया है और लगभग ड्रीम टीम में भी देखने को मिला है। और दोस्तों बात करेंगे एक बार इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से कि कौन सा खिलाड़ी हमें ट्रंप कार्ड खिलाड़ी इनके अलावा कोई एक्स्ट्रा प्लेयर देखने को मिल सकता है। तो बात करें अगर ओपनिंग बैट्समैन के बारे में, रहमतुल्लाह गुरबाज रिसेंट में दोस्तों यहां पर सैंतालीस रन, उसके बाद 69 रन, फिर 20 रन, फिर यहाँ से फ्लॉप है, फिर यहाँ से 20 रन का परफॉर्मेंस। हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला था और शायद दोस्तों ये मुकाबला वर्ल्ड कप के दौरान खेला गया था जिसमें 25 रन के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया था। वेन्यू पे दोस्तों काफी तगड़ी बैटिंग है, छियासी का एवरेज स्कोर है, ओडीआई फॉर्मेट में सैंतीस का एवरेज स्कोर है और दोनों मुकाबले दोस्तों आयरलैंड के सामने खेले थे। दोनों मैचों में काफी बढ़िया बैटिंग ये खिलाड़ी करके गया था। उसके साथ रियाज हसन जो कि रिसेंट के मैचों में दोस्तों कंटिन्यू फ्लॉप ही है, हाईएस्ट इस खिलाड़ी की तरफ से चौवन रन का परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड वेन्यू पे पहला मैच, ओडीआई फॉर्मेट में अभी तक पांच मुकाबले खेले हैं, 120 रन इसके पास है, 30 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है और लगभग दोस्तों लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है। ये थोड़ा बहुत अगर परफॉर्मेंस कर गया 50, 40 या फिर 45 रन के करीब अगर इस खिलाड़ी ने निकाल दिए तो ये खिलाड़ी आपकी टीम में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी का काम करेगा और बहुत ही लो सिलेक्शन आपको इस खिलाड़ी का देखने को मिलेगा। हाई सिलेक्शन में आपको रहमतुल्लाह गुरबाज देखने को मिल जाएगा। और सीवीसी की बात करें तो हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला था जिसमें 25 रन के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया। सामने दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो थोड़ा सा अटैकिंग बॉलिंग लाइनअप भी आपको देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ दोस्तों रहमत शाह जो कि रिसेंट के मैच में यहां पर उनतालीस रन, उसके बाद यहां से 19 रन, 48 रन प्लस में एक विकेट, उनचास रन प्लस में तीन विकेट, उसके बाद उनतालीस रन। रिसेंट के लगातार मैचों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में दो मुकाबले बत्तीस रन इसके पास है। ग्राउंड पे दोस्तों काफी ज्यादा मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेल रखे हैं, चौदह मैचेस इस खिलाड़ी ने खेले हुए हैं, दो विकेट इसके पास है, चालीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है, ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है। ओडीआई फॉर्मेट में दोस्तों यहां पर पंद्रह विकेट निकाल चुका है, छत्तीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है और ये दोस्तों लो सिलेक्शन पे आपको देखने को मिलेगा और लगभग एक दो ओवर बॉलिंग भी आपको करवाते हुए नजर आ सकता है। उसके साथ यहां पर हसमतुल्लाह शहीदी रिसेंट के मैच में अठहत्तर रन नाबाद, उसके बाद इकहत्तर रन, फिर तेईस, इक्यावन रन नाबाद। रिसेंट की चार इनिंग काफी बढ़िया है। हेड टू हेड में दो मुकाबले दस रन इसके पास है। ग्राउंड पे दोस्तों उनतालीस का एवरेज स्कोर है, ओडीआई फॉर्मेट में चौंतीस का एवरेज स्कोर है। अभी तक अठहत्तर मुकाबले खेले हैं, दो हज़ार दो सौ पच्चीस रन ये खिलाड़ी बना चुका है। रिसेंट के लगातार दो मैचों में सत्तर प्लस रन इस खिलाड़ी ने बनाए हुए हैं। उसी के साथ हाई सिलेक्शन में कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में अजरमदुल्ला उमरजई आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट के मैचों के अकॉर्डिंग बात करें तो रिसेंट में दोस्तों लगभग दो मैचों में फ्लॉप है, दो मैचों में उन्नीस और एक विकेट, फिर यहां से आठ रन प्लस में तीन विकेट। हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला था जिसमें सत्तानवे रन इस खिलाड़ी ने बनाए थे। ग्राउंड पे दोस्तों दो विकेट है, ओडीआई फॉर्मेट में अट्ठारह विकेट निकाल चुका है। ये खिलाड़ी आपकी टीम में लगभग एक सेफ कैप्टन भी देखने को मिल सकता है, या तो दोस्तों बिल्कुल फ्लॉप देखने को मिलेगा या फिर इस खिलाड़ी की तरफ से एक एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा कि तीस चालीस रन प्लस में एक या फिर दो विकेटों के साथ ये खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर सकता है। उसके साथ मोहम्मद नबी रिसेंट में फ्लॉप, उसके बाद उन्नीस रन, फिर अट्ठारह रन प्लस में जीरो विकेट, पंद्रह रन एक विकेट, उसके बाद दो विकेट। हेड टू हेड में तीन, दो मुकाबले दो विकेट इसके पास है, तीन रन इस खिलाड़ी ने बनाए हुए हैं। ग्राउंड पे पैंतीस विकेट इसके पास है, लो सिलेक्शन पे है और लगभग ये खिलाड़ी चार पाँच छः ओवर जरूर करवा के जाएगा। ग्राउंड पे 35 विकेट निकाल चुका है, एक सौ इकसठ मुकाबले ओडीआई में और 169 विकेट इसके पास है। 27 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। लो सिलेक्शन पे ये खिलाड़ी भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ऑलराउंडर में लेके चलना है। उसके साथ गुलाबदीन ने रिसेंट के मैच में फ्लॉप, उसके बाद 20 रन, 30 रन नाबाद एक विकेट, 30 रन प्लस में zero wicket, head to head में एक मुकाबला एक विकेट इसके पास है। 14 मुकाबले ग्राउंड पे 9 विकेट निकाल चुका है और ओडीआई फॉर्मेट में 73 विकेट इसके पास है। 82 मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने खेले हैं, 19 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसी के साथ Rashid Khan captain vice captaincy में लगा के चलना है। रिसेंट के लगातार मैचों में परफॉर्मेंस है, तिरपन रन प्लस में एक विकेट, दो रन प्लस में दो विकेट, तेरह रन तीन विकेट, पांच रन एक विकेट, हेड टू हेड में दो मुकाबले दो विकेट इसके पास है। ग्राउंड पे जबरदस्त परफॉर्मेंस है, अभी तक ग्यारह मुकाबले खेले हैं, उनतीस विकेट निकाल चुका है। ओडीआई फॉर्मेट में एक सौ तिरासी विकेट इसके पास है, उन्नीस का एवरेज स्कोर भी इस खिलाड़ी का बैटिंग से है, तेरह सौ सोलह रन ये खिलाड़ी बना चुका है। उसी के साथ यहां पर अल्लाह मोहम्मद रिसेंट के मैच में एक विकेट, उसके बाद तीन विकेट, फिर यहां से एक विकेट, फिर दोस्तों चार विकेट के साथ परफॉर्मेंस, फिर यहां पर दो विकेट निकाली है। रिसेंट में लगातार परफॉर्मेंस है, लेकिन ओडीआई की बात करें तो ओडीआई के मैचों में अभी तक इस खिलाड़ी ने दो ही मुकाबले खेले थे और जीरो विकेट के साथ परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में पहला मैच है, ग्राउंड पे ये खिलाड़ी फ्लॉप है। उसके साथ फरीद अहमद रिसेंट के दोनों मैचों से परफॉर्मेंस, एक मैच में फ्लॉप है, फिर यहां से एक विकेट, तेईस विकेट निकाल चुका है ओडीआई में, सत्रह मुकाबले खेल रखे हैं, हेड टू हेड वेन्यू पे इस खिलाड़ी का पहला मैच है। उसके साथ फजल अल फारूकी रिसेंट के मैच में फ्लॉप, उसके बाद पांच पांच विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का जबरदस्त परफॉर्मेंस, उसके बाद एक एक विकेट, हेड टू हेड में पहला मैच, ग्राउंड पे दोस्तों पांच विकेट, ओडीआई फॉर्मेट में चौवालीस विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। फजल अल फारूकी दोस्तों इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, लेके चलना है। ये आपको फाइनली अफगानिस्तान के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, तो स्टार्टिंग में दोस्तों पहला ओवर यहां से फजल अल फारूकी की तरफ से देखने को मिलेगा या फिर अजरमदुल्ला उमरजई की तरफ से देखने को मिलेगा। उसके साथ फरीद मलिक और यहां से अल्लाह मोहम्मद, और डेथ में दोस्तों यहां से फजल अल फारूकी, फरीद मलिक, उसके साथ मोहम्मद नबी जो कि डेथ में बॉलिंग करवाएगा और अजरमदुल्ला उमरजई। ये टोटल चार खिलाड़ी हैं जो कि दोस्तों डेथ में बॉलिंग करवाएंगे। ऊपर के चार खिलाड़ी हैं जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाते हुए नजर आएंगे। उसी के साथ बेंच प्लेयरों की बात करें जो कि टोटल दोस्तों छह बेंच प्लेयर हैं, इनमें से कोई भी खिलाड़ी अगर फाइनली प्लेइंग इलेवन में अपडेट होता है वो अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। प्लस में दोस्तों गिवअवे से रिलेटेड अपडेट भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। फटाफट से सभी भाई टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। उसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ से साउथ अफ्रीका की फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में कि इस टीम से कौन से खिलाड़ी का हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। सीवीसी की बात करें तो एडन मार्करम का हाई सिलेक्शन है क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ सकता है। उसके साथ साथ आदिल फुलाकायो का भी लगभग हाई सिलेक्शन आपको देखने को मिलेगा। रीजा हेंड्रिक्स का भी दोस्तों हाई सिलेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। और जॉर्जी की बात करें तो इसका रिसेंट परफॉर्मेंस चेक करेंगे, वैसे दोस्तों काफी बढ़िया खिलाड़ी है, लेके चलना है। बात कर लेते हैं इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। सबसे पहले ओपनिंग बैट्समैन के बारे में बात करें, टोनी जॉर्जी रिसेंट के मैच में 25 रन, उसके बाद तिरपन रन, फिर दोस्तों 6 रन है, फिर 23 रन और 22 run. Head to head venue पे इस खिलाड़ी का पहला मैच है और ओडीआई फॉर्मेट में अभी तक पांच ही मुकाबले खेले हैं, 69 का एवरेज स्कोर है, दो सौ छिहत्तर रन ये खिलाड़ी बना चुका है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करती है तो सीवीसी में दोस्तों एक बार लगा के जरूर चलना है, शायद ये खिलाड़ी कुछ बड़ा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आए या फिर चालीस पैंतालीस के करीब आराम से ये खिलाड़ी रन निकालने वाला है। उसके साथ रीजा हेनरिक रिसेंट के मैच में नौ रन, उसके बाद चौवालीस रन, फिर दोस्तों फ्लोप है उनतालीस run, सत्रह run. Head to head venue पे पहला मैच है, ओडीआई फॉर्मेट में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, ओनली उनतीस का एवरेज स्कोर है। सीवीसी में दोस्तों अवॉइड करके चलना अभी के लिए इस खिलाड़ी को। उसके साथ तेम्बा बमुआ रिसेंट के मैच में सात रन, उसके बाद दोस्तों उन्नीस रन नाबाद, फिर यहां से फ्लॉप है और ओडीआई फॉर्मेट में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, पैंतालीस का एवरेज स्कोर है, पंद्रह सौ बारह रन ये खिलाड़ी बना चुका है। एडन मार्करम रिसेंट में बीस रन, उन्नीस रन प्लस में जीरो विकेट, चौदह रन प्लस में जीरो विकेट, चार रन जीरो विकेट, उसके बाद तेईस रन नाबाद। हेड टू हेड में अभी तक दो ही मुकाबले खेले हैं, पच्चीस रन इसके पास है। ग्राउंड पे पहला मैच है, ओडीआई फॉर्मेट में अट्ठारह विकेट प्लस में छत्तीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। अभी के लिए दोस्तों लेके चलना है, प्लस में कप्तान में भी लगा के चल सकते हो, बॉलिंग इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिल सकती है। अगर थोड़ी बहुत हेल्प यहां से स्पिनर्स के द्वारा देखने को मिली तो यहां से दोस्तों ये खिलाड़ी आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकता है। उसी के साथ काइल रिसेंट के मैच में अड़तालीस, उसके बाद सतहत्तर रन नाबाद, विकेट कीपर ऑप्शन है। ओडीआई फॉर्मेट में इकतालीस का एवरेज स्कोर है, बारह मैचों में तीन सौ इकहत्तर रन। उसके साथ स्टब्स रिसेंट में फ्लॉप, उसके बाद उनतालीस, दो, चालीस और यहां से अट्ठाईस रन। ओडीआई फॉर्मेट में एक ही मुकाबला खेला है जिसमें छह रन के साथ परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड वेन्यू पे पहला मैच है, लेकिन दोस्तों यहां तक बैटिंग आपको लगभग देखने को मिल जाएगी क्योंकि ओडीआई फॉर्मेट का मैच है और यहां पर दोस्तों कुछ लंबा मुकाबला आपको देखने को मिलेगा और यहां पर आपको स्टब्स की बैटिंग आराम से देखने को मिल सकती है। उसी के साथ आदिल फुलाकायो रिसेंट में चौबीस रन प्लस में दो विकेट, जीरो रन प्लस में तीन विकेट, उसके बाद तीन रन प्लस में दो विकेट, चार रन तीन विकेट, उसके बाद दस रन प्लस में एक विकेट। हेड टू हेड में दो मुकाबले तीन विकेट इसके पास है। ओडीआई फॉर्मेट में अठहत्तर मैचेज इक्यानवे विकेट निकाल चुका है, पच्चीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है।
उसके साथ बजोरन रिसेंट के मैच में एक विकेट, उसके बाद दोस्तों कंटिन्यू फ्लॉप ही है, छह विकेट इसके पास है ओडीआई फॉर्मेट में, हेड टू हेड वेन्यू पे पहला मैच है। उसके साथ लुंगी एंगिडी रिसेंट के मैच में फ्लॉप देखने को मिला, उसके बाद कंटिन्यू एक और दो विकेट के साथ परफॉर्मेंस, हेड टू हेड में दो विकेट है, अट्ठासी विकेट निकाल चुका है ओडीआई फॉर्मेट में। उसके साथ पीटर रिसेंट के मैच में फ्लॉप, फिर यहां से दोस्तों कंटिन्यू परफॉर्मेंस है। ओडीआई में दोस्तों इस खिलाड़ी का डेब्यू है, लिस्ट ए के छह मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, चार विकेटों के साथ परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड वेन्यू पे दोस्तों इस खिलाड़ी का पहला मैच है, रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, बाकी कंटिन्यू इस खिलाड़ी की तरफ से परफॉर्मेंस देखने को मिला। उसके साथ बार्थमैन रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में दोस्तों काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, हेड टू हेड वेन्यू पे पहला मैच है। इस खिलाड़ी का भी दोस्तों ओडीआई फॉर्मेट में डेब्यू है, लिस्ट ए के बयालीस ओडीआई मुकाबले खेले हैं, इकसठ विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। ये दोस्तों फाइनली आपको साउथ अफ्रीका के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ वाले खिलाड़ियों की बात करें, स्टार्टिंग में और दोस्तों आपको पहला ओवर लुंगी एंगिडी की तरफ से देखने को मिलेगा, उसके साथ बार्थमैन, एडन मार्करम और यहां से पीटर, ये चार बॉलर हैं जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएंगे। डेथ की बात करें तो डेथ में दोस्तों आपको बजोरन के ओवर देखने को मिल जाएंगे, फुलाकायो के देखने को मिल जाएंगे और लुंगी एंगिडी प्लस में बार्थमैन, दोनों खिलाड़ी आपको डेथ में भी बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। बेंच प्लेयरों की बात करें जो कि टोटल दोस्तों यहां से पांच बेंच प्लेयर हैं, यहां से लिजार्ड विलियम्स है, बर्गर है। लिजार्ड विलियम की बात करें तो चार मैचों में पांच विकेटें निकाल चुका है, रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, बाकी दो मैचों में परफॉर्मेंस। उसके साथ बर्गर की बात करें, रिसेंट के मैच में फ्लॉप, उसके बाद एक विकेट, फिर फ्लॉप है, फिर दो wicket, head to head venue पे पहला मैच है, पांच विकेट निकाल चुका है ओडीआई फॉर्मेट में। वियान मल्डर रिसेंट के मैच में एक रन नाबाद और हेड टू हेड वेन्यू पे पहला मैच है, ओडीआई में दोस्तों बारह विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। बाकी यहां से कोई भी खिलाड़ी अपडेट होगा वो अपडेट आपको पता ही है, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। बात कर लेते हैं फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ियों के बारे में, तो रहमतुल्लाह गुरबाज, अजरमदुल्ला उमरजई, मोहम्मद नबी, राशिद खान, इधर से दोस्तों रेजा हेनरिक, उसके साथ एडन मार्करम, स्टब्स, लुंगी एंगिडी और ट्रम्प कार्ड खिलाड़ियों की बात करें तो यहां से रहमत साहब को ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा, अल्लाह मोहम्मद आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है, पीटर और यहां से टोनी जॉर्जी, ये चार खिलाड़ी हैं जिनका लो सिलेक्शन है। प्लस में दोस्तों आज के मैच के ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी आपको देखने को मिल सकते हैं। और जो मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम रहेगी उसमें दोस्तों मैंने एक टीम में कैप्टनसी में पिक करके रखा है यहाँ से अजरमदुल्ला उमरजई को। वीसी में दोस्तों यहाँ पर आपको रेजा हेनरिक देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपको इसके जगह जो पिक करके चलना है टोनी जॉर्जी को अगर खेलता है तो। सेकंड टीम में दोस्तों वीसी आपको राशिद खान देखने को मिलेगा। कैप्टनसी में मैंने थोड़ा सा थोड़ा रिस्की ट्राई किया है एडन मार्करम को, उसके साथ साथ मोहम्मद नबी भी काफी अच्छा चॉइस है कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में।
फुलाकायो को लगा के चल सकते हो, 10 ओवर करवाएगा, प्लस में बैटिंग भी देखने को मिल सकती है। विकेट कीपर ऑप्शन में दोस्तों आपको यहाँ से स्टब्स और रहमतुल्लाह गुरबाज दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। बैटिंग सेक्शन में रहमत शाह जो कि ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है और दोनों टीमों में आपको लेके चलना है, चाहे एक टीम बनाओ या फिर दो टीम बनाओ, हेड टू हेड प्लस में mini grand league team plus में स्मॉल लीग टीम, तीनों टीमों में दोस्तों लेके चलना है। और तेम्बा बवुमा को लेके चलाऊं क्योंकि इसका जो ओडीआई फॉर्मेट में एवरेज स्कोर है काफ़ी बढ़िया है। ये दोस्तों फाइनली दो फैंटेसी टीमों का आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी अपडेट आपको पता ही है, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना। प्लस में दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लगातार अपडेट के लिए। और दोस्तों जो मैंने गिव का जो आपको बताया है उसमें दोस्तों ज़रूर आप पार्टिसिपेट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।